प्रभु यीशु मसीह कुर्बान हुए, उन्होंने क्रूस पर अपना बलिदान दिया, वो क्रूस पर मर गए। हमारा विषय आज जो है वो यही है, येशु की मृत्यु क्यों और किसके लिए। प्रभु यीशु मसीह क्रूस पर मरे, क्रूस पर उन्होंने अपना बलिदान दिया, लेकिन वो क्यों मरे, वो किसके लिए मरे? हालेलुया। ये हमें आ, सीखने की ज़रूरत है। हम सब लोग हम इस बहुत सारी बातों को जानते हैं, लेकिन फिर भी हालेलुया प्रभु का वचन एक बार फिर से एक रिमाइंडर के तौर पे हमारे पास आए, हम उसको स्वीकार करें और उसके ऊपर मनन करें। पवित्र शास्त्र हमें ये बताता है कि संपूर्ण जो सृष्टि के जो लोग हैं वो पाप से भरे हुए हैं, वो पाप में जीवन जी रहे हैं, वो पापी हैं। पवित्र शास्त्र हमें ये बताता है। ये पाप कहाँ से आया? आदम और हव्वा की अवहेलना के द्वारा, अनाज्ञाकारिता के द्वारा पीढ़ी दर पीढ़ी ये पाप हम तक पहुंच गया। और पवित्र शास्त्र कहता है कि समय उस उस वजह से, आदम और हव्वा की अनाज्ञाकारिता की वजह से जो पाप आया वो संपूर्ण सृष्टि में <clears throat> फैल गया और इससे संपूर्ण सृष्टि के लोग जो हैं वो पाप से ग्रसित हो गए। वही पवित्र शास्त्र हमें ये भी बताता है कि पाप की सजा मृत्यु है। पाप की सजा क्या है? मृत्यु है। रोमियो तीन तेईस में हम पढ़ते हैं कि सबने पाप किया है, समस्त सृष्टि के लोग पाप से ग्रसित है, समस्त सृष्टि के लोग, सारे संसार के लोग पापों से घिरे हुए हैं। और वही रोमियो तीन तेईस कहता है कि पाप की सजा जो है वो नरक है, पाप की सजा जो है, मजदूरी जो है वो मृत्यु है। इस प्रकार वचन में लिखा हुआ है। मृत्यु का मतलब है नरक। और ये कोई साधारण मृत्यु नहीं है, ये साधारण मृत्यु नहीं है, ये अनंत काल की मृत्यु है। एक ऐसी मृत्यु जहां पर इंसान मर के भी अनंत काल के लिए मरेगा नहीं। अनंत काल की मृत्यु, नरक जिसे कहा जाता है, जिस जो पाप मनुष्य के अंदर है, जो पाप संपूर्ण सृष्टि में फैला हुआ है, उसकी सजा नरक है। पाप की सजा मृत्यु है। आप सब इस बात को जानते होंगे, आपने पढ़ा है। लेकिन इस अगर संसार पाप से ग्रसित है, मनुष्य जाति पाप से घिरी हुई है, तो इस पाप का उपाय क्या है? इस नरक से बचने का उपाय क्या है? इस संसार के अंदर हम अनेक क्रियाकलाप देखते हैं। इस संसार के अंदर जितने भी अलग-अलग लोग हैं, जितनी अलग-अलग जातियां हैं, जितने अलग-अलग धर्म हैं, उतने अलग-अलग क्रियाकलाप हैं, उतने अलग-अलग उनके कर्म हैं, उतने अलग-अलग उनकी विधियां हैं जिन्हें वो करते हैं पाप से छुटकारे के लिए, जिन्हें वो करते हैं पाप से आज़ादी के लिए। कोई यात्राएं करते हैं, कोई वैराग्य का जीवन जीते हैं, कोई अच्छे कर्म करते हैं, कोई भले काम करते हैं, गरीबों को खाना खिलाते हैं, कपड़े बांटते हैं, पैसे बांटते हैं। ये संसारिक क्रियाकलाप इस पाप के उपाय के लिए दुनिया के लोग, संसार के लोग करते हैं। कई लोग अपने उद्धार के लिए, मुक्ति के लिए, शांति के लिए जानवरों को बलि करते हैं। हम भी एक ऐसे ही परिवार से आते हैं जिन्होंने हमने बचपन से ऐसे ही जानवरों के बलिदान को देखा है। घर में शांति चाहिए, मुक्ति चाहिए तो किसी जानवर को बलि करना पड़ेगा। जानवरों का बलिदान करते हैं ताकि उनको मुक्ति मिल सके, उन्हें छुटकारा मिल सके। इब्रानियों दस का चार, आइए हम पढ़ते हैं इस वचन के अंदर क्या लिखा हुआ है। दस का चार इब्रानियों की किताब में इस प्रकार लिखा हुआ है, क्योंकि यह असंभव है कि बैलों और बकरों का लहू पापों को दूर करे। असंभव है, जानवरों के लहू के द्वारा तुम्हारे पाप दूर नहीं होंगे। यह असंभव है कि जानवरों के लहू के द्वारा तुम्हारे पाप तुमसे दूर हों। मनुष्य के कर्म, भले कर्म, अच्छे कर्म, चाहे वो कितने भी अच्छे क्यों ना करता हो, हम अपने अच्छे कर्मों से, अपने बलिदानों से, अपने पैसे से परमेश्वर को रिझा नहीं सकते, परमेश्वर को खुश नहीं कर सकते। परमेश्वर के हाथ में है छुटकारा और उद्धार। यशायाह चौसठ के छह में लिखा हुआ है कि भले कर्मों के द्वारा भी उद्धार संभव नहीं है। आइए पढ़ते हैं इस वचन को।
क्योंकि हम तो सब के सब अशुद्ध मनुष्य के से हैं और हमारे धर्म के काम मैले चिथड़ों के समान हैं। हम सब के सब पत्ते के समान मुरझा जाते हैं और हमारे अधर्म के काम हमें वायु के समान उड़ा ले जाते हैं।
देखा आप लोगों ने पाप का उपाय क्या है? मैंने हम बताया कि दुनिया के अंदर किस प्रकार अलग-अलग गतिविधियां, क्रियाकलाप लोग करते हैं, लेकिन कुछ भी करके, इस संसार के अंदर कुछ भी करके हम मुक्ति को, पाप से छुटकारे को प्राप्त नहीं कर सकते। पुराने नियम के अंदर भी इस बात को बताता है यशायाह की किताब में कि हमारे अच्छे काम जो हम परमेश्वर को, ईश्वर को खुश करने के लिए करते हैं, भले काम जो हम ईश्वर को रिझाने के लिए करते हैं, प्रभु का वचन कहता है वो उसके सामने मैले चिथड़े के समान है। मैले चिथड़े के ऐसे यूजलेस कपड़े के जैसे जो कि गंदा है, मैले चिथड़े के समान है हमारे भले काम। हम अपने भले कर्मों से भी छुटकारा नहीं प्राप्त कर सकते, हम जानवरों के लहू से भी छुटकारा प्राप्त नहीं कर सकते, ना ही हम उस छुटकारे को खरीद सकते हैं। और मनुष्य के पाप, वचन कहता है जैसे जैसे दुनिया में मनुष्य फैलता गया उसका पाप उतना ही गहरा होता चला गया, उतने ही पाप की गहराई में वो उतरते चले गए। किसी भी रीति से परमेश्वर के पास जाना उनके लिए संभव नहीं था। इतने पाप, इतनी पाप की अधिकाई उनके जीवन में हो गई, किसी भी रीति से वो परमेश्वर के पास नहीं जा सकते थे। इब्रानियों नौ के बाईस में क्या लिखा हुआ देखिए,
व्यवस्था के अनुसार प्रायः सब वस्तुएँ लहू के द्वारा शुद्ध की जाती हैं और लहू बहाए बिना क्षमा है ही नहीं।
लहू बहाए बिना क्षमा है ही नहीं। किसी पवित्र मनुष्य का लहू बहाना पड़ेगा। लहू बहाए बिना क्षमा नहीं है। लहू क्यों बहाना पड़ेगा? क्योंकि हमारे पापों की अधिकाई ही इतनी है। हमारे पाप बहुतायत से हैं। हमारे, हमने जो किए हैं, पापों के जो स्तर है वो इतना हाई है कि किसी पवित्र मनुष्य का लहू बहना जरूरी है। बिना लहू के पापों की क्षमा है ही नहीं, ऐसे वचन के अंदर लिखा हुआ है। बिना लहू बहाए पापों की क्षमा नहीं है। लेकिन धरती पर तो कोई भी पवित्र नहीं है। जैसे हमने रोमियो 3:23 में पढ़ा, सबने पाप किया और सब परमेश्वर की महिमा से रहित है। सबने पाप किया हुआ है, कोई ऐसा नहीं जो ये कहे कि मैंने कभी पाप नहीं किया। क्या इस भीड़ में कोई है जो कह सके मैंने कभी पाप नहीं किया? कोई है ऐसा? यहां पर कोई नहीं है, और दुनिया में कोई नहीं है जो ये कह सके मैंने कभी पाप नहीं किया। सबने पाप किया है, सब पाप से भरे हुए, सब अपवित्र है और परमेश्वर की महिमा से दूर है। अगर मनुष्य के छुटकारे के लिए, उद्धार के लिए किसी पवित्र मनुष्य का लहू बहना है तो कौन उस लहू को बहाएगा? संसार में कोई भी पवित्र नहीं है। फिर कौन मरेगा इस संसार के लिए, इस संसार के पापों के लिए? इस संसार के अंदर तो कोई भी पवित्र नहीं है। कौन अपना बलिदान देगा? जितने भी इस संसार के अंदर आए हैं, हम इतिहास को उठाकर देखें, जितने भी इस संसार के अंदर आए, पापियों को नाश करने के लिए आए हैं, पापियों को खत्म करने के लिए आए हैं, पापियों को मिटाने के लिए आए हैं, पापियों को सर्वनाश करने के लिए आए हैं। पापियों को तुच्छ नीच दृष्टि से देखा गया है। कौन अपना लहू बहाएगा? कौन मरेगा इन पापी मनुष्य के लिए? ये भी परमेश्वर के जन हैं जो भटके हुए हैं, जो पाप में गिरे हुए हैं। कौन इनके लिए अपना बलिदान देगा? प्रभु यीशु मसीह पापियों के लिए इस जगत के अंदर आए। प्रभु यीशु मसीह इस जगत में पापियों के उद्धार के लिए इस संसार के अंदर आए। मत्ती नौ, नौ से तेरह में लिखा है, क्योंकि मैं धर्मियों को नहीं परंतु पापियों को बुलाने आया हूं। यीशु मसीह जब मत्ती को बुला रहे थे अपने चेले को, और उसके पास में गए, उसके साथ में खाना खाया, वहां पर फरीसी लोग, सदूकी लोग, शास्त्री लोग कहने लगे, अरे देखो ये पापियों के साथ बैठ के खाना खा रहा है, देखो ये पापियों के साथ संगति कर रहा है। प्रभु ने कहा, वैद्य की जरूरत उसको है जो बीमार है, उसको नहीं जो भला चंगा है। मैं पापियों को बुलाने के लिए आया हूं, धर्मियों को नहीं, पापियों को बुलाने के लिए आया हूं। धर्मियों को नहीं का मतलब ये नहीं है कि इस संसार में कोई धर्मी है।
ये नहीं है प्रभु का कहने का मतलब। प्रभु का कहने का मतलब है मैं उनके लिए नहीं आया जो अपने आप को धर्मी समझते हैं, मैं उनके लिए आया हूं जो पापी हैं, जो अपने आप को पापी समझते हैं, जो अपने पाप के लिए रोते हैं। मैं पापियों के लिए इस जगत में आया हूं। और यही बात हम लूका 5 अध्याय में 32 वचन के अंदर भी देखते हैं, जब प्रभु यीशु मसीह जक्कई के घर पे गए और वहां पर वो खाना खा रहे थे। वहां पर भी इन शास्त्रियों ने, जो धार्मिक गुरु थे, बड़े-बड़े जो धार्मिक शास्त्री गुरु थे, उन्होंने फिर से यही कहा, अरे ये देखो, ये कैसा गुरु है, ये कैसा प्रभु है, ये कैसा मनुष्य है जो पापियों के साथ में खाना खाता है। मत्ती यहूदी था, जक्कई भी यहूदी था, लेकिन ये पापी क्यों इनको बोल रहे थे? क्योंकि ये लोग टैक्स कलेक्ट करने वाले बड़े-बड़े अधिकारी थे और जनता के साथ में क्रूरता ये लोग करते थे। प्रभु ने इनको बुलाया, प्रभु ने इन नीच लोगों को बुलाया, प्रभु ने इन पापियों को अपने पास में बुलाया। और लूका 5:32 में भी प्रभु यही कहते हैं, मैं धर्मियों को नहीं परंतु पापियों को पश्चाताप के लिए बुलाने आया हूं। हालेलुया। मैं पश्चाताप के लिए बुलाने आया हूं, मैं उनको बुलाने आया हूं कि वो जाने कि वो पापी हैं और वो पश्चाताप करें ताकि वो बचाए जाएं। प्रभु यीशु मसीह ही पापियों के लिए इस जगत के, इस संसार के अंदर आए, कोई और नहीं आया। यूहन्ना 10:11 में पढ़िए क्या लिखा हुआ है।
अच्छा चरवाहा मैं हूँ, अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपना प्राण देता है।
प्रभु ने कहा, अच्छा चरवाहा मैं हूं। और अच्छा चरवाहा क्या करता है? वो अपनी भेड़ों के लिए अपने प्राण, अपनी जान दे देता है। स्वर्गीय चरवाहा है, जो एक पवित्र चरवाहा है, एक अच्छा चरवाहा है, वो अपनी भेड़ों के लिए अपने प्राण को देता है, अपनी जान को देता है, अपनी कुर्बानी दे देता है अपनी भेड़ों को बचाने के लिए। एक दुनियावी चरवाहा उनकी रक्षा कर सकता है, लेकिन उनकी रक्षा करने के लिए अपनी जान नहीं दे सकता। लेकिन जो स्वर्गीय चरवाहा है, जो प्रभु यीशु मसीह है, वो अपनी भेड़ों के लिए अपने प्राण को दे देता है। 10-15 पढ़िए।
वैसे ही जैसे पिता मुझे जानता है और मैं पिता को जानता हूँ और मैं भेड़ों के लिए अपना प्राण देता हूँ।
हालेलुया। मैं भेड़ों के लिए अपना प्राण देता हूं। फिर से प्रभु इस बात को दोहरा-, दोहराते हैं, मैं भेड़ों के लिए अपने प्राण देता हूं। भेड़ कौन है? भेड़ कौन है?
प्रभु के लोग जो उसके पीछे चलते, जो उस पर विश्वास करते हैं, वो प्रभु उनको भेड़ कहता है, वो खुद को चरवाहा कहता है। हालेलुया। दस सत्रह में पढ़िए।
पिता इसलिए मुझसे प्रेम रखता है कि मैं अपना प्राण देता हूँ कि उसे फिर ले लूँ।
प्रभु अपने प्राण को देने के विषय में बात कहते हैं और यहाँ पे लिखा है, मैं अपना प्राण देता हूं कि मैं उसे फिर ले लूं। Hallelujah, hallelujah. वो परमेश्वर है, वो अपने प्राण को देने का और उसके वापस लेने का अधिकार भी रखता है। आगे पढ़िए दस अठारह।
उसे मुझसे नहीं छीनता, परंतु मैं उसे अपने आप ही देता हूँ। मुझे उसे देने का अधिकार है और फिर ले लेने का भी अधिकार है। यह आज्ञा मैंने अपने पिता से पाई है।
हालेलुया। ये आज्ञा मैंने अपने पिता से पाई है। कौन सी आज्ञा? कि मैं अपने प्राण अपनी भेड़ों के लिए दे दूं, मैं अपनी कुर्बानी मैं अपनी भेड़ों के लिए दे दूं, मैं अपने आप, मैं खुद अपने प्राण देता हूं। हमारे पापों के कारण हमारी आंखें इस कदर बंद थी कि हम अपने पापों के लिए चिल्ला भी नहीं सकते थे, हम पुकार भी नहीं सकते थे। हम इस प्रकार हम पाप से घिरे हुए थे, हमारा दिमाग, हमारा मन, हमारी आत्मा इस कदर घेरे हुए, घिरी हुई थी कि हम खुद इस पाप के कार्य को अपने जीवन में महसूस तो कर सकते थे, लेकिन इस पाप से छुटकारे के लिए ईश्वर को पुकार तक नहीं सकते थे। इसलिए वो खुद इस संसार के अंदर आया, उसने खुद अपना प्राण दिया, हमने तो मांगा भी नहीं उससे। उसने देखा हमारी दशा को, उसने देखा हमारे जीवन को, उसने देखा हमारे भविष्य को। अगर हम पाप में मरे तो हम कहाँ जाएंगे? उसने अनुग्रह करके, हालेलुया, खुद अपना प्राण क्रूस के ऊपर दिया। प्रभु यीशु की मृत्यु क्यों और किसके लिए? प्रभु यीशु मसीह पापियों के लिए क्रूस पर मरे। किसके लिए उनकी मृत्यु थी? पापियों के लिए। आप बोलोगे ये बात मैं जानता हूं, मैं जानता हूं आप लोग जानते हैं, लेकिन एक बार फिर से हमें इस बात को याद करने की जरूरत है। यीशु मसीह पापियों के लिए क्रूस पर मरे। क्यों मरे? क्योंकि कोई और रास्ता नहीं था जो उन्हें पाप से छुड़ा सके, कोई और रास्ता नहीं था जहां से वो परमेश्वर तक पहुंच सके और अपने पापों की क्षमा को प्राप्त कर सके। यीशु ने कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूं। यूहन्ना चौदह का छह। यीशु मसीह का बलिदान पापियों के लिए था। पापी कौन? हम सब। पापी कौन? समस्त संसार के लोग। यीशु मसीह ने अपना बलिदान दिया पापियों के लिए, और कैसा बलिदान दिया? आइए पढ़ते हैं पहला पतरस एक अठारह और उन्नीस वचन।
क्योंकि तुम जानते हो कि उस निकम्मे चाल चलन से जो तुम्हें अपने पूर्वजों से प्राप्त हुआ, तुम्हारा छुटकारा सोने या चांदी जैसी नाशवान वस्तुओं से नहीं, तो निर्दोष और निष्कलंक मेमने अर्थात मसीह के बहुमूल्य लहू के द्वारा हुआ है।
उद्धार, छुटकारा किसके द्वारा हुआ है? यीशु के निर्दोष, निष्कलंक और बहुमूल्य कुर्बानी के द्वारा। हालेलुया। बहुमूल्य लहू के द्वारा हमारा उद्धार हुआ है। यीशु मसीह पापियों के लिए, हम सब के लिए क्रूस पर मरा। हालेलुया। क्योंकि हमारे लिए एक पवित्र, निर्दोष और निष्कलंक मेमने का लहू चाहिए था, एक पवित्र मेमने का लहू चाहिए था। इब्रानियों 4:15 में इस प्रकार लिखा हुआ है कि यीशु मसीह को हर तरह से परखा गया, हर तरह से उसकी परीक्षा ली गई, लेकिन वो निष्पाप निकला। हालेलुया। वो निष्पाप निकला, उसने कभी पाप नहीं किया, इसलिए उसका बलिदान, इसलिए वो निर्दोष, निष्कलंक और उसका लहू बहुमूल्य है। यीशु मसीह पापियों के लिए क्रूस पर मरे। क्या प्रभु यीशु मसीह किसी जाति या किसी विशेष धर्म के लिए क्रूस के ऊपर मरे? संसार के अंदर एक बहुत, ये बात बहुत प्रचलित है, अरे यीशु मसीह तो ईसाइयों का प्रभु है, वो तो अंग्रेजों का परमेश्वर है। यीशु मसीह का जन्म एशिया में हुआ, बाहर कहीं नहीं हुआ। भारत एशिया के अंदर आता है। और यीशु मसीह किसी जाति, किसी विशेष धर्म के लिए नहीं मरा। यीशु मसीह का बलिदान, यीशु की कुर्बानी किसी जाति विशेष के लिए नहीं थी। यीशु मसीह की कुर्बानी किसके लिए थी? यूहन्ना 3:16 सब लोग जानते हैं। आइए पढ़ते हैं इस वचन को।
क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया कि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए।
प्रभु यीशु संपूर्ण मानव जाति के लोगों के लिए क्रूस पर मरे, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो। प्रभु यीशु मसीह हालेलुया संपूर्ण जगत के पापों के लिए क्रूस पर मरे। आज हर एक मनुष्य को, चाहे वो किसी भी धर्म से बिलोंग करता है, किसी भी जाति से बिलोंग करता है, उसे प्रभु यीशु मसीह की ज़रूरत है, क्योंकि यीशु ने हालेलुया अपना पवित्र बलिदान क्रूस के ऊपर दिया है। हालेलुया। कोई और व्यक्ति, कोई और नहीं आया जिसने मनुष्य के छुटकारे के लिए अपनी जान को कुर्बान किया हो। प्रभु यीशु मसीह वो परमेश्वर है। हालेलुया। वो परमेश्वर का मेमना, हालेलुया, वो परमेश्वर का बेटा जिसने संपूर्ण जगत के लिए क्रूस पर अपनी जान दी। हालेलुया। आज हर वो व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह के लहू के द्वारा, उसकी कुर्बानी के द्वारा उद्धार प्राप्त कर चुका है।
जिसने प्रभु यीशु मसीह के सामने अपने पापों को अंगीकार किया है, जिसने अपने पापों से पश्चाताप किया है और अपने मन को फिराया है, प्रभु पर विश्वास किया है, जिसने प्रभु यीशु को अपना प्रभु मानकर विश्वास किया, उसको अपना प्रभु मान लिया है और जिसने अपना संपूर्ण जीवन संपूर्ण रीति से प्रभु को दे दिया है, आज हर वो व्यक्ति प्रभु के इस क्रूस के द्वारा मिलने वाले छुटकारे को, उद्धार को अपने जीवन में प्राप्त कर चुका है। रोमियो 10:13 वचन पढ़ेंगे।
क्योंकि जो कोई प्रभु का नाम लेगा वह उद्धार पाएगा।
हालेलुया। क्योंकि जो कोई प्रभु का नाम लेगा वो उद्धार, वह उद्धार पाएगा। हालेलुया। आज इस संसार के अंदर क्या सब जातियाँ प्रभु के बारे में जानती हैं? क्या जाति जाति के लोगों तक सुसमाचार पहुँचा है? क्या सब जातियों के लोग जानते हैं कि कोई हमारे लिए क्रूस के ऊपर कुर्बान हो गया है? आज भी 2000 से ज्यादा जातियाँ ऐसी हैं जो प्रभु यीशु मसीह के बारे में नहीं जानती। आज भी इतन-, बहुत सारी जातियाँ ऐसी हैं जिनकी भाषा में पवित्र शास्त्र नहीं है, जिन तक कोई सुसमाचार लेकर नहीं पहुँचा है। इस कुर्बानी की कथा, इस कुर्बानी की सच्चाई आज भी हजारों लोग जानते नहीं हैं, जिसे हम जान चुके हैं।